इंसेक्टिसाइड्स इंडिया लिमिटेड, नाम फिर से आप सभी लोग एक बार दोहराएंगे, इंसेक्टिसाइड्स इंडिया लिमिटेड। क्या बोला मैंने? इंसेक्टिसाइड्स इंडिया लिमिटेड। इस शेयर का नाम मैंने यहाँ पर तीन बार बोला है। सिंपल सी बात है कि अभी करीब करीब अगर मैं बात करूँ, साल भर पहले मैंने इस शेयर का एक बार रिव्यू लेकर के आया था। उसके बाद ये शेयर वहाँ पर उस वक्त रुका हुआ था, पॉज था। रुकने के बावजूद भी ये शेयर 400 से 600 की रेंज पे बार बार ट्रैवल कर रहा था और वापस से आप पाएंगे केवल छः महीने में ही इस शेयर ने पचासी परसेंट का रिटर्न इन्वेस्टर्स को डिलीवर कर दिया है। इस पार्ट से आपको ये शिक्षा मिलती है कि अगर कोई कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, कंपनी के बिजनेस के अंदर अगर आपको ग्रोथ नज़र आ रही है, फिर भले ही वो शेयर एक साल हो, दो साल हो, दस साल तक पॉज रहे, पर जो आपको रिटर्न चाहिए हो सकता है एक महीने में ही वो रिटर्न डिलीवर करके दे दे। इसीलिए बोलते हैं कि शेयर कई बार आपका पेशेंस चेक करता है। ऐसे ही कुछ शेयर हैं जो बहुत सारे इन्वेस्टर्स का पेशेंस चेक कर रहे हैं। जैसे आप डिफेंस स्टॉक्स की तरफ आगे बढ़ जाइए, जैसे एच हो गया, बी ई एल हो गया, ये पेशेंस इन्वेस्टर का चेक कर रहे हैं। ट्राइडेंट लिमिटेड की बात करेंगे, जब शेयर ऊपर जा रहा था सभी लोग बात कर रहे थे, इस समय मार्केट के अंदर ट्राइडेंट लिमिटेड बिल्कुल गायब है। फंडामेंटल्स देखेंगे बहुत तगड़े हैं कंपनी के, रिजल्ट शानदार कंपनी पेश कर रही है, फिर भी शेयर रुका हुआ है सैंतीस रुपये के आसपास। जैसे ही शेयर सत्तर अस्सी सौ रुपये को पार करेगा, वापस से उसका रिपोर्टिंग चालू हो जाएगी कि भाई साहब ये देखो, ये देखो, ये देखो। ये तरीका होता है ग्रोथ में इन्वेस्ट करने का। जब आप किसी कंपनी की ग्रोथ के अंदर इन्वेस्ट करते हो तो वहां पर क्या होता है, कंपनी रिटर्न निकालती है और जब धीरे धीरे इन्वेस्टर एक्यूमुलेट करता है उसके बाद वो शेयर मार्केट के अंदर आता है, तब तक वो शेयर आपके हाथ से निकल चुका होता है। इसी वजह से बोलते हैं जब भी आप, आप किसी भी ऐसी कंपनी में जो कि ग्रोथ ओरिएंटेड हो, कंपनी रुकी हुई हो, कंपनी का शेयर बढ़ ना रहा हो, कंपनी के फंडामेंटल्स अच्छे हो रहे हो, कंपनी का बिजनेस शानदार हो, कंपनी के प्रमोटर्स ज़बरदस्त हों, उस कंडीशन में आपको कंपनी को निकलना नहीं चाहिए, कंपनी को हाथ से छोड़ना नहीं चाहिए। वैसे ही कुछ इस शेयर ने इतिहास दोहरा दिया है, इंसेक्टिसाइड्स इंडिया लिमिटेड। बहुत सारे इन्वेस्टर का ये आएगा कि आज आप बता रहे हो कि भाई इस शेयर ने एक पचासी परसेंट के रिटर्न छः महीने में दे दिया। छः महीने पहले आप कहाँ थे? आप वीडियो चेक करना जाके मेरे छः महीने के पहले के सारे वीडियो देख डालो, वहाँ पर आपको इंसेक्टिसाइड्स इंडिया लिमिटेड का भी नाम पता चल जाएगा, क्योंकि मैं जितनी भी एग्रीकल्चर सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनियाँ थी उन सभी की चर्चा भी कर चुका हूँ। इंसेक्टिसाइड इंडिया लिमिटेड की फिलहाल बात करेंगे तो आपको पता होना चाहिए ये कंपनी सेल्स ज़बरदस्त आया, जो छिड़काव वगैरह करते हो दवा का, उसी से रिलेटेड ये कंपनी एग्री बिजनेस है एक तरीके से इनका देखें तो। मार्केट कैप दो हज़ार नौ सौ इक्यानवे करोड़ का मार्केट कैप है, करंट प्राइस एक हज़ार ग्यारह रुपये का है। देखिए चार सौ छप्पन से एक हज़ार पचासी का ये शेयर डबल कर दिया उसने छः महीने के अंदर ही इस कंपनी ने ये शेयर डबल किया। स्टॉक का पीई देखेंगे तो वैल्यूएशन अट्रैक्टिव है। स्टॉक का बुक वैल्यू देखिए तीन सौ बयालीस का है, पहले ये कंपनी अपनी बुक वैल्यू के पास ही थी। डिविडेंड यील्ड की बात करेंगे बहुत छोट, जब भी किसी कंपनी के अंदर आपको ज़बरदस्त तेजी देखने को मिलेगी वहाँ पर डिविडेंड कम हो जाता है, ये आपको पता होना चाहिए।
पॉइंट थ्री ज़ीरो परसेंट का return on capital employ, return on equity शानदार नहीं है, टेन परसेंट के एवरेज है, पर जिस सेक्टर को कंपनी कैटर करती है वहाँ पर गवर्नमेंट के जब इंसेंटिवाइज जब गवर्नमेंट करती है तभी इन कंपनियों को फ़ायदा देखने को मिलता है। फेस वैल्यू बात करेंगे दस रुपये का है। अब ये कंपनी हो सकता है हज़ार पंद्रह सौ रुपये के रेंज पे जाए, हज़ार पे तो ऑलरेडी क्रॉस कर ही चुकी है, पंद्रह सौ दो हज़ार के आसपास जाए तो कंपनी विचार कर सकती है इधर वन इस टू वन का स्प्लिट या वन इस टू फाइव का स्प्लिट कर सकती है। और हो भी सकता है कि भाई कंपनी अपने शेयर को सौ डेढ़ सौ रुपये में लाने के लिए दस भाग में इसको स्प्लिट कर दे। कुछ इसके पीयर कंपेटिटर हैं तो आपकी नज़र वहाँ भी होना चाहिए। धमाकेदार कंपनी के धमाकेदार, जब जानते हो जब कोई कंपनी बेहतरीन और शानदार हो तो इसके पीयर कंपेटिटर भी अच्छे होंगे। पीआई इंडस्ट्रीज़, लोग बोलते भी है ना कि भाई आप क्या है, आपकी वैल्यू क्या है, आपके अपने पांच दोस्तों का एवरेज आप होते हो। PI industries, UPL, Sumitomo chemical, Dhanuka agritech, Rallis India, Bharat Rasayan. Dhanuka agritech का तो अभी बाईबैक आया था, क्लोज भी हो चुका है। Sharda Cropcon, crop Cropchem and insecticide India limited, ये कुछ इसके पीयर कंपेटिटर होते हैं जाके। जून क्वार्टर की सेल देखिए दो सौ बहत्तर करोड़ से छः सौ सत्तावन करोड़, मल्टीप्लाई बाई टू केवल सेल हो गई। देखिए प्रॉफिट में देखिए शानदार आठ से उनचास, टू पॉइंट सेवन थ्री से sixteen point six zero. Incentivise जब गवर्नमेंट कर देती है तो वहाँ पर शेयर के अंदर आपको तेज़ी देखने को मिलती है। बोरोविंग्स की बात करेंगे तो देखो यहाँ पर बोरोविंग्स एक सौ तिरसठ करोड़ से सत्तासी करोड़ के लॉन्ग टर्म बोरोविंग दो करोड़ से उनतीस करोड़ के लॉन्ग टर्म बोरोविंग्स बढ़ गई है। शॉर्ट टर्म बोरोविंग्स इन्होंने सौ करोड़ से कम कर लिया है, एक सौ सत्तावन करोड़ पहले थी और चौवन करोड़ बची। ऑपरेटिंग एक्टिविटी पॉजिटिव है एक सौ पचासी करोड़ की और इन्वेस्टमेंट में कंपनी का फोकस है तो निगेटिव है चवालीस करोड़ का। फाइनेंसिंग अट्ठानवे करोड़ का निगेटिव है। डेटर डेज की बात करेंगे तो शानदार है, पैंसठ दिन से केवल पचपन दिन के कैश का फ्लो आने वाले समय में आपको और अच्छा देखने को मिलेगा। प्रमोटर की होल्डिंग की बात करेंगे तो 72.16% का प्रमोटर ओन करके चल रहे हैं, ना केवल चल रहे हैं, देखो प्रमोटर ने स्टेक खाली नहीं किया। अभी इस समय आप देख पा रहे होंगे जो भी कुछ बेहतरीन कंपनियां थी जिनका शेयर प्राइस बहुत ऊपर निकल गया है, मल्टीप्लाई बाई टू हो गई, मल्टीप्लाई बाई थ्री कंपनीज हो गई, वहाँ पर प्रमोटर ने अपने स्टेक को खाली किया है। यहाँ पर प्रमोटर ने देखो जबकि इसका शेयर प्राइस एक तरीके से प्रेशर में था, सितंबर 2021 के आसपास बहुत ज़्यादा प्रेशर में था, 22 में आएंगे, 22 में भी शेयर प्राइस प्रेशर में था, प्रमोटर ने स्टेक को खाली नहीं किया। और देखो 2023 के अंदर भी प्रमोटर ने खाली नहीं किया, क्यों? क्योंकि प्रमोटर को अपनी कंपनी को भरोसा था कि आज नहीं तो कल ये कंपनी रिटर्न तो देगी ही देगी। और यही लॉजिक आपको जून 2024 के रिजल्ट में देखने को मिला। रिजल्ट भी शानदार आया, रिटर्न भी इन्होंने छः महीने के अंदर ज़बरदस्त डिलीवर करके दे दिए। 72.16% का प्रमोटर ओन करके चल रहे हैं। एफ I S की बात करेंगे तो 4.36। और देखिए जब शेयर का प्राइस ऊपर जाता है तब सब लेने के लिए आते हैं, इसीलिए कहते हैं प्रमोटर की होल्डिंग जहाँ पर अच्छी हो, F I S D I S का थोड़ा बहुत पैसा लगा ना लगा हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कंपनी बुक वैल्यू से आपको, आपको पास मिल रही हो, return on capital employ, return on equity close to twenty percent हो, कंपनी का बिजनेस अच्छा हो, प्रमोटर पर भरोसा हो, और बस और क्या चाहिए इन्वेस्टर को, ठीक। तो ऐसी कंपनियों में आपको बेचनी नहीं चाहिए जनरली।
कंपनी आज नहीं तो दो साल बाद ही सोचो, चार साल बाद सोचो, रिजल्ट जरूर देती है। विजय खिड़िया जी की आप बात करें, सेरा सैनिटवायर उनके पास था किसी ज़माने में, बताते हैं चार साल तक या दो साल तक उनकी कंपनी चली ही नहीं। एटलीस्ट उस फेज़ में उन्होंने क्या किया होगा, एक्यूमुलेट किया होगा शेयर को। आप एक बार में किसी कंपनी के अंदर बीस हज़ार रुपये डाल दो और वो कंपनी नीचे गिर जाए, फिर आप कहोगे यार छोड़ो यार अगली बार से पाँच पाँच हज़ार रुपये डालेंगे। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर बीस हज़ार एक बार में डाल दिया है तो फिर अगर वो कंपनी अपनी हाई से फिफ्टी परसेंट टूट जाए, डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन कि उसके फंडामेंटल्स और उसका बिजनेस अच्छा होना चाहिए। अब फिफ्टी परसेंट टूट जाए तो बीस हज़ार ला के और डाल दो, फिर और टूट जाए तो फिर आके और डाल दो, क्योंकि अगर कंपनी का बिजनेस अच्छा है, कंपनी तो आज नहीं तो कल ऊपर जानी है। तब आपको पता होना चाहिए एक करोड़ का डबल होता है तो वो दो करोड़ होता है, दस हज़ार का डबल होता है तो केवल वो दस ही हज़ार होता है। ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। पब्लिक की होल्डिंग की बात करेंगे, fourteen point four one percent public own करके चल रही है। नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स उन्नीस हज़ार चार सौ चौहत्तर हैं इस कंपनी के अंदर। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। किसी भी म्यूचुअल फंड, किसी भी शेयर के अंदर पैसे डालने से पहले एक बार आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर बात करना, क्योंकि दो ही मेरा मानना है ऐसे व्यक्ति हैं जो दिल से चाहते हैं कि आपका पैसा बढ़े। नंबर एक आपका फाइनेंशियल एडवाइजर और दूसरी आपकी वाइफ। इसके अलावा सब ये चाहते हैं कि आपके पास पैसा कम हो जाए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा इसीलिए। बहुत बहुत धन्यवाद।